दोस्तो स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल डेली वोकैब्स में आज हम बात करेंगे इंग्लिस वर्ड फिलिंच के बारे में F-L-I-N-C-H फिलिंच It is used as a verb, it means to make a sudden moment backwards because of something painful or frightening दर्द या डर के मारे एका एक पीछा हटना To avoid doing something because it is unpleasant किसी एप्रिय बात से कत्राना For example, महेश दिंट फिलिंच once when the nurse cleaned the wound in his leg महेश दर्द से पीछे नहीं हटा जब नर्स ने उसके पैर के घाव को साफ किया We must not flinch from difficult decisions हमें कठीन फैसलों से कत्राना नहीं चाहिए Synonyms of flinch, wins and recoil Antonyms of flinch, confront and face किसी एप्रिय बात से कत्राना नहीं है किसी एप्रिय बात से कत्राना नहीं है किसी एप्रिय बात से कत्राना नहीं है